एक बार फिर Mayawati उसी कह सकते हैं कि राह पर चलने का प्रयास कर रही हैं जो 2007 में उन्होंने कहीं ना कहीं छोड़ दी थी, क्योंकि उस
ही रहा है, क्योंकि जिस तरीके से 15 जनवरी का आपने जिक्र किया, अपने जन्मदिन के मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस जब Mayawati ने की, तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में Mayawati क्या कुछ कहने वाली है।
के सहारे राजनीति करने की कोशिश कर रहे हैं। मुस्लिम मतदाता जो नगीना सीट है वहां पर अच्छी खासी बहुतायत में है।
नमस्कार, Next9news देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। स्वागत है आप सभी का मेरे खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा में। 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर अब उत्तर प्रदेश की सियासत लगातार गर्माती हुई नजर आ रही है और ऐसे में एक सवाल जो बार बार सामने आ रहा है कि आखिरकार क्या इंडिया गठबंधन में एंट्री होती हुई Mayawati की देखी जाएगी या फिर नहीं। हालांकि Mayawati बार बार इस सवाल को सिरे से खारिज करती हुई नजर आई हैं। कई बार वो कह चुकी हैं कि वो अकेले ही चुनाव लड़ेंगी, लेकिन ऐसे में तेलंगाना में गठबंधन करती हुई भी नजर आती हैं और विपक्ष सवाल पूछता है कि गठबंधन में शामिल नहीं होंगी लेकिन बाकी पार्टियों के साथ हाथ मिला सकती हैं। आखिरकार Mayawati की रणनीति क्या है? न्यूज रूम में मौजूद अपने सहयोगियों से इस चीज को समझेंगे कि क्या वाकई में Mayawati अकेले चुनाव लड़ने के फैसले पर अभी भी अटल रहेंगी या फिर बाजी पलटती हुई नजर आएंगी। आज का दिन काफी ज्यादा अहम है क्योंकि आज बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक काशी राम जी की जयंती है। 90वें जन्मदिन के मौके पर Mayawati आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली है और कहा जा रहा है कि जिस तरह से आज से ठीक 2 महीने पहले अपने जन्मदिन के मौके पर Mayawati ने इंडिया गठबंधन को झटका दिया था, क्या खुशखबरी देती हुई नजर आ सकती हैं अब ठीक 2 महीने बाद। यहां पर मेरे साथ अमन जी हैं और अमन जी से सवाल रहेगा कि जिस तरीके से 15 जनवरी को भी इस तरीके के कयास लगाए जा रहे थे, Mayawati क्या करेंगी, अकेले चुनाव लड़ेंगी, इंडिया गठबंधन में लगभग उनकी एंट्री मानी जा रही थी, विपक्ष न्योतों पर न्योते दे रहा था, लेकिन Mayawati ने सबको चौंका दिया। क्या लग रहा है आज भी ऐसा ही करती हुई नजर आएंगी?
देखिए बिल्कुल, और यूपी की राजनीति की बात करें तो वहाँ पर Mayawati बहुत अहम चेहरा बन जाता है और इसीलिए लगातार कहा जा रहा है कि Mayawati का हर फैसला कहीं ना कहीं जो यूपी की राजनीति है उसके ऊपर असर डालेगा। आज चूंकि बड़ा दिन है, कांशीराम की जयंती है, ऐसे में न सिर्फ Mayawati बल्कि आज़ाद भी इस दिन को मनाना चाहेंगे और जैसा कि खबर है कि आज़ाद भी आज नगीना में बड़ी रैली को संबोधित करने वाले हैं, Mayawati भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए कोई बड़ा ऐलान करने वाली है। तो आज मेरे ख्याल से यूपी की जो राजनीति है उसमें कोई बड़े फैसले हो सकते हैं, क्योंकि अगर हम देखें कि Mayawati ने लगातार इंडी गठबंधन के साथ जाने से इनकार किया कि भाई मैं जो हूँ यूपी के अंदर अकेले चुनाव लड़ूंगी, अकेले दम पे मैं जो है जीत कर दिखाऊंगी। लेकिन ये इतना आसान नज़र आता नहीं, क्योंकि मायावती भले ही 2007-8 तक जो है एक प्रमुख चेहरा रही यूपी में, लेकिन उसके बाद लगातार जैसे 12 में उनकी सरकार खत्म होती है, उसके बाद से लगातार उनका डाउनफॉल शुरू हो जाता है। सभी चुनावों में लगभग कहा जाए तो उनकी सीटें लगभग ना के बराबर आती हैं। इससे पता चलता है कि जो वोट बैंक उनके पास में हुआ करता था वो लगातार उनके पास से खिसका है। और ऐसे में क्या एक बार फिर मायावती उसी कह सकते हैं कि राह पर चलने का प्रयास कर रहे हैं जो 2007 में उन्होंने कहने की छोड़ दी थी, क्योंकि उस समय उन्होंने जो सामाजिक ताना बाना था उसको बुनकर अपनी पार्टियों के प्रत्याशी खड़े किए थे और वहां पर उनको जीत भी मिली और पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई। लेकिन अब चूंकि बीजेपी का ज़्यादा कह सकते हैं प्रभाव यूपी के अंदर हो गया, तो ऐसे में मायावती की जो वोट बैंक थी वो भी शिफ्ट होकर बीजेपी के साथ में लगभग चली गई। तो ऐसे में मायावती का ये कहना है कि अगले दम पर चुनाव लड़ूंगी, उतना तर्कसंगत नजर नहीं आता। लेकिन क्या आज वो कोई बड़ा फैसला कर सकती हैं, आज कोई बड़ा ऐलान कर सकती हैं, क्योंकि इंडिया गठबंधन के अलावा उनका फिलहाल कोई चारा नजर आता नहीं। अगर एनडीए में वो जाती हैं तो वहां पर उनको सीट शेयरिंग के लिए बहुत प्रॉब्लम होगी, इसीलिए उन्होंने अब तक दबी जुबान में एक बार भी ये नहीं कहा कि वो इंडिया एनडीए गठबंधन में जाने वाले। लेकिन हाँ, इंडिया गठबंधन को लेकर चर्चाएं खूब जोरों शोरों पर रही। तो आज क्या वो दिन हो सकता है कि मायावती कोई बड़ा ऐलान कर सकती है, क्योंकि आज एक बड़ा मौका भी है और इस लिहाज से ये माना जा रहा है कि यूपी की राजनीति में आज कोई बड़ा धमाका हो सकता है।
वाकई में देखिए, और जिस तरीके से मायावती ने कहा भी अकेले चुनाव लड़ेंगी, लेकिन अकेले का मतलब अकेले होता है, राष्ट्रीय स्तर हो, क्षेत्रीय स्तर हो या अंतरराष्ट्रीय स्तर हो। अब ऐसे में मायावती कह रही हैं कि वो क्षेत्रीय दलों के साथ गठबंधन करेंगी लेकिन राष्ट्रीय पार्टी के साथ हाथ नहीं मिलाएंगी। तेलंगाना में अगर बीआरएस के साथ गठबंधन हो सकता है तो क्या उत्तर प्रदेश में chandrashekharAzad के साथ भी हाथ मिलाते हुए नजर आ सकती हैं? अक्षय है मेरे साथ और अक्षय से सवाल रहेगा कि अक्षय, पहले मायावती कहती हैं अकेले चुनाव लड़ेंगी, फिर तेलंगाना में बीआरएस के साथ हाथ मिला लेती हैं। क्या लग रहा है एक बार फिर से अपनी कथनी को झूठ यहां पर साबित करती हुई नजर आएंगी, उसे बदलती हुई नजर आएंगी यूपी में?
जी बिल्कुल, देखिए लग तो यही रहा है क्योंकि जिस तरीके से 15 जनवरी का आपने जिक्र किया, अपने जन्मदिन के मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस जब मायावती ने की, तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मायावती क्या कुछ कहने वाली है इसका हर किसी को इंतजार था। झटका उन्होंने वाकई में इंडिया गठबंधन को खासतौर पर दिया था कि वो किसी भी गठबंधन के साथ नहीं जा रही है। इंडिया गठबंधन के लिए राहत ये थी कि एनडीए के साथ नहीं जा रही, लेकिन झटका ये था कि भाई हमारे साथ भी मायावती नहीं आ रही है। लेकिन उन्होंने ये भी बात कही, जिस तरीके से आपने यहाँ पर जिक्र भी किया कि मायावती बहुजन समाज पार्टी लोकसभा चुनाव अकेले अपने दम पर लड़ेगी। अब जब अकेले अपने दम पर लड़ रही है तो बात तो वही आती है कि बीआरएस इस अकेले में कहां से आ गई। वो क्या एक यहाँ वाक्य निकाला, मैं वाक्य ही से कहूंगा क्योंकि अकेले का मतलब देखिए निश्चित तौर पर अकेले होता है, कोई आपके साथ नहीं है, अकेले चलो की राजनीति की बात यहाँ पर चल रही थी मायावती को लेकर के, और अचानक से जानकारी आती है कि तेलंगाना में बीआरएस के साथ चुनाव लड़ते, फिर पार्टी की तरफ से ये जानकारी आती है कि पार्टी क्षेत्रीय दलों को अपने साथ लेकर के चलेगी। अब जब क्षेत्रीय दलों के साथ चुनाव लड़ने की बात हो तो वाकई में यहाँ पर सवाल उठता है कि क्या Mayawati ChandrashekharAzad के साथ चुनाव लड़ेगी। क्या आज ही के दिन ऐलान कर सकते हैं? क्योंकि देखिए काशीराम की जिस तरीके से यहाँ पर जयंती है, काशीराम की जयंती के मौके पर एक और जहां chandrashekharAzad ने पार्टी के बड़े कार्यक्रम का आयोजन किया है, दूसरी ओर मायावती ने भी बड़े कार्यक्रम का आयोजन किया है। तो ऐसे में माना जा रहा है कि संयुक्त रूप से ये साथ आ सकते हैं और आगामी लोकसभा चुनावों में एक साथ तीसरा मोर्चा खोल करके ताल ठोक सकते हैं।
वाकई में देखिए, और अब यहाँ पर सवाल ये भी बनता हुआ नजर आ रहा है कि सिर्फ मायावती ही नहीं बल्कि chandrashekharAzad के लिए भी आज का दिन काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। नगीना सीट जहां लगातार वो प्रचार के लिए जाते हुए नजर आ रहे हैं, हुंकार भरते हुए नजर आ रहे हैं, तो यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है कि आज उनकी पार्टी को भी 4 साल पूरे हो चुके हैं, चौथा स्थापना दिवस है और ऐसे में अब सवाल बनता हुआ नजर आ रहा है कि मायावती की तरफ से ना सही, क्या chandrashekharAzad यहाँ पर गठबंधन को लेकर प्रस्ताव रखते हुए नजर आ सकते हैं? उन्हें भी लेकर कहा जा रहा है कि वो बड़ा ऐलान कर सकते हैं। यहाँ पर दिनेश, क्या लग रहा है, क्या chandrashekharAzad इंडिया गठबंधन में शामिल होंगे? मायावती के साथ चुनाव लड़ने पर आज कोई बड़ा फैसला करते हुए नजर आ सकते हैं?
देखिए, chandrashekharAzad लगातार दलित वोट बैंक के सहारे राजनीति करने की कोशिश कर रहे हैं। मुस्लिम मतदाता जो नगीना सीट है वहां पर अच्छी खासी बहुतायत में है, तो कहीं ना कहीं chandrashekharAzad को लगता है कि नगीना सीट जो दी जा रही है उन्हें इंडिया गठबंधन की तरफ से, वो कहीं ना कहीं उनके लिए एक सेफ सीट हो सकती है। राजनीति में आधार बनाने के लिए chandrashekharAzad वहां से हुंकार भरते नजर आएंगे और यदि जीत मिलती है तो वाकई कहीं ना कहीं आजाद समाज पार्टी के लिए एक सुखद पल होगा। 2024 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो कांशीराम के विचारों पर, अंबेडकर के विचारों पर चलने की बात करते नजर आते हैं। यहाँ पर chandrashekharAzad Mayawati को पूरा सम्मान देते हैं, गठबंधन करने को भी तैयार हैं। लगातार कहते नजर आते हैं कि दलितों के साथ जो अत्याचार हो रहा है उसके खिलाफ हमें एकजुट होकर के लड़ाई लड़ने की जरूरत है। तो ऐसे में आज वो बड़ा दिन है जब कांशीराम की जयंती है और ऐसे में कहीं ना कहीं जो chandrashekharAzad हैं वो ऐलान उनका आधिकारिक रूप से यदि आप माने तो हो सकता है कि वो मायावती के साथ चुनाव लड़ने की इच्छुक दिखाई दे रहे हैं। लेकिन मायावती का कहना यह है कि हम अकेले चुनाव लड़ेंगे और ऐसे में कहीं ना कहीं स्थिति ये नजर आती है। मुझे 2022 के यूपी विधानसभा चुनाव की बात याद आ रही है, जिस वक्त मायावती ने अकेले चुनाव लड़ने की कोशिश की थी, 88 मुस्लिम उम्मीदवारों को मैदान में उतारने वाली अकेली पार्टी थी और ऐसे में समाजवादी पार्टी को 50 से अधिक सीटें ऐसी थी जहां पर मायावती ने सीधे प्रभावित किया। यानी कि कहीं ना कहीं इसका नुकसान जो है, यदि इंडिया गठबंधन में शामिल नहीं होती है, इंडिया गठबंधन के साथ मिलकर के नहीं आती है, तो इसका जाहिर तौर पर नुकसान Congress और समाजवादी पार्टी को होता दिखाई देगा।
वाकई में देखिए, AkhileshYadav कहीं ना कहीं साफ कर चुके हैं कि मायावती के लिए इंडिया गठबंधन के दरवाजे बंद हो चुके हैं, शिवपाल भी कह चुके हैं और डिंपल यादव भी। लेकिन माना जा रहा है कि Congress अभी हार मानती हुई नजर नहीं आ रही है, लगातार कोशिश की जा रही है। क्या कोशिश कामयाब होती हुई नजर आएगी? यहाँ पर प्रांशी है मेरे साथ और प्रांशी से सवाल रहेगा। प्रांशी, क्या लग रहा है, अभी भी लगातार दावे किए जा रहे हैं कि सोनिया गांधी संपर्क साधने की कोशिश कर रही हैं, Congress मनाने की कोशिश कर रही है, क्या नाराज मायावती को मना पाएगी Congress इंडिया गठबंधन में शामिल होने के लिए?
देखिए, जिस तरह से सोनिया गांधी को लेकर जो खबरें सामने आ रही हैं, अक्सर हमने देखा है कि जब भी नेताओं की नाराजगी देखने को मिली है उस दौरान साफ तौर पर दिखाई दिया है कि किस तरह से यहाँ पर सोनिया गांधी आगे बढ़ती हुई नजर आई। चाहे बात यहाँ पर उन्हीं की पार्टी के नेताओं की कर ली जाए, सचिन पायलट की बात की जाए, डीके शिवकुमार की बात कर ली जाए, और अब यहाँ पर जो राजनीतिक दल हैं उनकी अगर बात की जाए तो सोनिया गांधी पहल करती हुई देखी जाती हैं। इसमें भी यही बात निकलकर सामने आई थी कि बहुजन समाज पार्टी को कैसे भी करके इंडिया गठबंधन में लाना है, तो ऐसे में यहाँ पर mayawati को मनाने की जो कोशिश की गई थी सबसे पहले सोनिया गांधी की तरफ से की गई थी, पहल उन्होंने की थी, लेकिन प्रियंका गांधी वाड्रा उनसे संपर्क साधती हुई नजर आई। 25 लोकसभा सीटों को लेकर चर्चा हुई, मल्लिकार्जुन खड़गे भी यही चाहते हैं कि कैसे भी करके mayawati इस गठबंधन का हिस्सा बन जाए। तो अभी देखा जाए यहाँ पर सोनिया गांधी ने जब जब कोशिश की है तब तब वह कामयाब हुई हैं, चाहे अपने ही दल के नेताओं को मनाने की वह बात करती हुई नजर आए, पहल करती हुई नजर आए, चाहे mayawati को मनाने की बात ही क्यों ना हो। अब आने वाले समय में देखना होगा कि जिस तरह से आप कह रही हैं कि सोनिया गांधी की तरफ से अब भी कोशिश जारी है, अगर ऐसा होता है तो कहीं ना कहीं सोनिया गांधी शायद मनाने में सफल हो सकती हैं।
वाकई में देखिए, और अब देखना काफी ज्यादा अहम रहेगा कि क्या आज mayawati वाकई में लोकसभा चुनाव को लेकर बड़ा ऐलान करती हुई नजर आएंगी। अकेले चुनाव लड़ने का जो फैसला जिस पर वो अभी भी अटल बनी हुई है, क्या उसी फैसले पर कायम रहेंगी या फिर तेलंगाना की तरह उत्तर प्रदेश की सियासत में भी अब किसी क्षेत्रीय पार्टी के साथ बीएसपी का गठबंधन होते हुए देखा जाएगा। देखना काफी अहम रहेगा। फिलहाल के लिए मेरे खास प्रोग्राम सियासी पंचनामा में आज के लिए इतना ही। बाकी की खबरों के लिए आप देखते रहिए Next9news।